क्या आप भी facebook पर बैंक अकाउंट लिंक करना चाहते हैं तो वो आप कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में आपको यही सिखाऊंगा। ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करके बनाई गई है, तो आपको इस वीडियो को कंप्लीट अच्छे से देखना है, ठीक है। तो सबसे पहले लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हमेशा मैं आपके लिए यहाँ पे हेल्पफुल वीडियोस लेके आता रहता हूँ। तो सबसे पहले मैं ये क्लियर कर देता हूँ, आप अपनी Facebook पेज में या प्रोफाइल में बैंक अकाउंट लिंक करने जा रहे हैं, ठीक है, तो उसमें आपको देखो तीन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। एक तो आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए, एक आधार कार्ड होना चाहिए और एक आपकी बैंक की पासबुक होनी चाहिए, ठीक है। बैंक की पासबुक के अंदर कुछ डिटेल्स होती हैं वो आपको फिलअप करनी होती हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड और आधार कार्ड रखना ही है पास। तो तीन चीज़ें आप अपने पास रखिए। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने डाटा या कहें तो वाईफाई को आप कनेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको अपनी Facebook पे क्लिक करना है। देखो Facebook पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक काम करना होता है। सबसे पहले मोनेटाइजेशन ऑन करने के लिए या बैंक लिंक करने के लिए आपको एक काम करना है। यहाँ पे प्रोफाइल आइकन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको नीचे की तरफ चल के यहाँ देखना है हेल्प एंड सपोर्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा। यहाँ पे मिलेगा आपको सपोर्ट इनबॉक्स, इस पर क्लिक करना है। तो सबसे पहले ये चेक करना है कहीं आपके पेज या प्रोफाइल पर कोई गलत वीडियो अपलोड तो नहीं है। तो रिपीट अबाउट अदर्स इस पर क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पे कोई वीडियो अगर आपको नज़र आ रही है तो वो आप डिलीट कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद योर अलर्ट पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको कोई वीडियो नज़र आ रही है तो उसे भी आप डिलीट कर दीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले काम आपको ये करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको दिखेगा सी डैशबोर्ड, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको इस तरीके से ऊपर दिखेगा मोनेटाइजेशन, मोनेटाइजेशन पे क्लिक करना है। मोनेटाइजेशन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आ सकता है या कोई अदर ऑप्शन यहाँ पे इस तरीके से नहीं शो हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आपको ये नज़र आ रहा होगा योर टूल्स, तो स्टार है, सब्सक्रिप्शन है या इन स्ट्रीम एड है, ठीक है। जिस पर भी आप बैंक अकाउंट सेटअप करना चाहते हैं उसी पे आप क्लिक करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ स्टार पे कर रहा हूँ, आप यहाँ पे किसी कर, पर भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जैसे स्टार पे मैंने क्लिक किया, आपको इस तरीके से क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपको ऊपर की तरफ इस तरीके से दिख जाएगा ऐड योर पेमेंट अकाउंट, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ऐड पेमेंट अकाउंट पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ ऐड पेमेंट अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से डिटेल फैच कर लेता है। अब यहाँ पे आपको सही सही फिलअप करना होगा। आपका फर्स्ट नेम, आपका जो भी फर्स्ट नेम हो, लास्ट नेम, जैसे मेरा जो नेम है यहाँ पे मैं फिलअप करूँगा वो है पंकज कुमार, ठीक है। तो पंकज ऊपर डालूंगा, नीचे लास्ट में डालूंगा कुमार। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ सही आपको डालनी है, उसके बाद कंट्री आपको सही से डालनी है। चलिए मैं यहाँ पे फिलअप करके आपको दिखाता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने डाल दिया है, ठीक है। और यदि आपका एक ही नेम है, जैसे पंकज ही है, एक ही नेम है, तो वहाँ पे ऊपर आप इस तरीके से डालिए, हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे बहुत से लोगों का आ, तीन नाम होता है, जैसे पंकज कुमार साक्या हो गया तो वो आप ऊपर ही डालिए, लास्ट का आप नीचे डालिए, ठीक है। उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपके सामने नया पेज खुल के आ जाएगा इस तरीके का, ये देख सकते हैं। यहाँ पे आपको ऊपर इंडिया ही सिलेक्ट करना है, जिस भी कंट्री से वो सिलेक्ट करना है। बिजनेस टाइप में आपको हमेशा इंडिविजुअल ही यहाँ सिलेक्ट करके रखना है, ठीक है। उसका नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा, तभी आप आ, सीख पाएंगे, पूरा देखेंगे तब, ठीक है। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे फर्स्ट नेम आ गया पंकज, मैंने डाला था अभी। मिडिल नेम इनका कुछ भी नहीं है, कुमार मैंने डाल दिया। ये डेट ऑफ बर्थ आ गई। तो यहाँ पे प्राइमरी एड्रेस, तो प्राइमरी एड्रेस में हमेशा आप अपना जो आधार कार्ड होता है उसके पीछे देखना है, वो आपको एड्रेस होगा, वो आपको सही से फिलअप करना है, ठीक है। जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं यहाँ पे फर्स्ट नेम और यहाँ पे लास्ट नेम मैंने डाल दिया। उसका डेट ऑफ बर्थ ऑटोमेटिक ये फैच कर लेगा। उसके बाद प्राइमरी एड्रेस आपको आधार कार्ड पे जो भी है उसी तरीके से डालना है। आपकी सिटी यानी कि आपकी डिस्ट्रिक्ट कौन सी है, ठीक है, आपकी डिस्ट्रिक्ट कौन सी है वो आपको यहाँ पे फिलअप करनी है। उसके बाद आपकी स्टेट कौन सी है, किस राज्य से हैं, वो एरो पे क्लिक करके यहाँ सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ही एरो पे क्लिक करेंगे यहाँ पे, जैसे मैं उत्तर प्रदेश से हूँ सिलेक्ट कर दिया। यहाँ पे आपकी एरिया का जो पोस्टल कोड है, जैसे कि पैन कोड है, पैन कार्ड, पैन नंबर है, ठीक है, एरिया का पेन होता है नंबर, वो आप यहाँ डालेंगे, पोस्टल कोड डाकघर वाला, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपका जो भी फ़ोन नंबर हो वो आपको ऐसा सही से फिलअप करना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी डालनी है, ठीक है, सही से आपके फ़ोन में दिख जाएगी जीमेल ऐप के अंदर। उसके बाद आपके जो भी पैन कार्ड है उसका सही से नंबर यहाँ पे फिलअप करना है। उसके बाद ये सारी चीज़ें ये लिखी गई हैं, वैट, जीएसटी रजिस्ट्रेशन, इसे आप छोड़ दीजिए, ये ऑप्शनल है और यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है, चेक बॉक्स पे। उसके बाद यहाँ नेक्स्ट पे आप क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज खुल के आ जाएगा इस तरीके का, ये देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपके सामने तीन ऑप्शन आते हैं कि आप जो भी रुपए लेना चाहते हैं वो बाई ट्रांसफ़र लेना चाहते हैं या फिर यहाँ लिंक और पेपैल अकाउंट से लेना चाहते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है ऊपर वाला बैंक ट्रांसफ़र, इस पर आपको क्लिक करना है। देखो यहाँ पे होता क्या है कि पच्चीस डॉलर जैसे ही आपके होंगे वो जो रुपये हैं दो से तीन दिन में आपके बैंक अकाउंट पे आ जाएंगे, ठीक है। एसएमएस भी आपके फ़ोन में या फिर जो भी आपने ईमेल लगाई उस पर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको दिखेगा बैंक कंट्री, यानी कि अब आपको अपनी बैंक की डिटेल फिलअप करनी है। यहाँ पे जैसे कि आपकी जो बैंक अकाउंट करेंसी है तो वो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है, एरो पे, ठीक है। यहाँ पे पहले से फिलअप होती है I N R, तो इसे आप छोड़ दीजिए। लीगल फर्स्ट नेम यहाँ पे आपको चेक कर लेना है और लीगल यहाँ पे लास्ट नेम भी आपको चेक कर लेना है। अगर आपका मिडिल नेम है, मैंने पहले ही बताया, वो आप यहाँ भर सकते हैं, नहीं तो छोड़ दीजिए। आपकी पासबुक होगी उस पर I F S C code डला होगा और आपका बैंक का जो अकाउंट नंबर है वो आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है। चलिए मैं फिलअप करके आपको यहाँ दिखाता हूँ।
जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे I F S C code डाल दिया है, बैंक अकाउंट नंबर डाल दिया है। अब यहाँ पे आपको लिंक Payout मेथड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पे आपका जो बैंक अकाउंट है आपकी पेज या प्रोफाइल से लिंक हो जाएगा। ठीक है, थोड़ा वेट करेंगे। अब यहाँ पे ये बोल रहा है कि ऐड योर टैक्स इन्फो, तो यहाँ पे आपको अपनी टैक्स इन्फो भरनी होती है, तो ये भी आपको कंप्लीट करना होता है। तो यहाँ पे मैं ऐड टैक्स इन्फो पे क्लिक करता हूँ, आपको भी इसी तरीके से क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने नया पेज खुल के आ जाएगा इस तरीके का। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये बोलेगा कि जो आपका प्रोफाइल है, ठीक है, जो भी खाता है उसका नेम आ जाएगा के रूप में जारी रखें। तो यहाँ कैंसिल करें, नहीं करना है, आपको ऊपर ही क्लिक करना है। ठीक है, इस तरीके से ये लोड होगा, ये देख सकते हैं। मैं यहाँ से फिर से देख ट्राई करता हूँ। जैसे आप यहाँ इस तरीके से आएंगे तो यहाँ इंडिविजुअल पहले से सिलेक्ट होगा। उसके बाद यहाँ पे इस तरीके से आएगा कि आप यूएस के सिटीजन हैं, तो आप यहाँ पे नो कर दीजिए। ठीक है, इंडिया से हैं तब तो आप यहाँ नो ही कीजिए, मैं नो कर देता हूँ, दोनों पे नो करना है आपको। उसके बाद देखो यहाँ पे आपको फिर नेक्स्ट क्या करना है, आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगा, फुल नेम आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कंट्री ऑफ सिटीजनशिप, तो यहाँ पे आपको अपनी इंडिया को ही सिलेक्ट करना है। आप भी जिस भी कंट्री से हैं वो आप यहाँ सिलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे मैं यहाँ इंडिया से हूँ तो मैं इंडिया सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद इस तरीके से ये देखो आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे आपको नेक्स्ट करना है। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे इस तरीके से आपका जो भी एड्रेस वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पे जो भी आपने डाली हैं वो यहाँ पे शो हो जाएंगी। आपको सही से यहाँ चेक कर लेनी है। ठीक है, यहाँ पे एड्रेस लाइन टू, तो ये भी ऑप्शनल है, यहाँ डाल सक डालना चाहते हैं तो यहाँ डाल सकते हैं, नहीं डालना चाहते हैं तो मत डालिए, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे मैंने यहाँ पे फिलअप कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है इससे। और उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, नेक्स्ट करना है। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका एड्रेस आ जाएगा। ठीक है, सही से आप चेक कर लीजिए। सही से एड्रेस चेक करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, नेक्स्ट करना है। अब यहाँ पे इस तरीके से ये देखो नया पेज खुल के आ जाता है आपके सामने। अब देखो यहाँ पे ऑप्शन आपको जीरो वाला ही सिलेक्ट करना है। अब आपको यहाँ नेक्स्ट कर देना है। ठीक है, जैसे आप नेक्स्ट करेंगे इस तरीके से आ जाएगा नेक्स्ट पेज। अब देखो यहाँ पे इस तरीके से आया claim of tax trustee benefits, तो यहाँ पे आपको कंट्री अपनी जो कुछ भी जिस भी आप कंट्री से हैं, जैसे मैं इंडिया से हूँ तो आपको अपनी कंट्री सिलेक्ट करनी है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, नेक्स्ट करना है। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा सब कुछ। ठीक है, अब देखो यहाँ पे आपको ये फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। ऊपर से नीचे की तरफ आएंगे तो इसे टिक कर दीजिए। उसका सिग्नेचर पे आप क्लिक करके यहाँ पे आपका जो भी नेम आपने अभी डाला है पैन कार्ड आधार कार्ड का, वो सही से नेम आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है। मैं यहाँ पे सही से फिलअप कर देता हूँ।
आपको सही से फिलअप करना है। सही से फिलअप करने का डेट यहाँ पे सब कुछ आ जाएगी, सब कुछ हो जाएगा। अब यहाँ नेक्स्ट पे आप क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो इस तरीके से सारी चीज़ें यहाँ पे फिलअप होकर आ जाती हैं। रिव्यू एंड सबमिट, तो यहाँ टैक्स इन्फो आ जाएगी, आप यहाँ पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है, अच्छे से। जैसे मैंने यहाँ पे इस तरीके से दिखा दिया है, आपको इस तरीके से पढ़ लेना है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सबमिट फॉर्म पे क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट फॉर्म पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ थोड़ा वेट करना है। जैसे आप थोड़ा वेट करेंगे यहाँ पे आपके सामने एक नया पेज इस तरीके से खुल के आ जाएगा, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, ये आ गया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे व्यू पीडीएफ, तो पीडीएफ भी यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे अब व्यू पीडीएफ पे क्लिक करेंगे तो पीडीएफ भी डाउनलोड हो जाएगी, नहीं तो अपडेट करने एड्रेस एड्रेस तो अपडेट भी यहाँ से हो जाता है। तो अब आपको देखो क्या करना है, डन पे यहाँ क्लिक करना है। जैसे आप डन पे क्लिक करेंगे ऐड your tax info, ये भी यहाँ से कंप्लीट हो जाती है। थोड़ा आप वेट करेंगे सारी चीज़ें यहाँ पे हो जाएंगी। ये देख सकते हैं यहाँ सक्सेसफुल हो चुका है, यहाँ अर्निंग का ऑप्शन आ चुका है और यहाँ पे आपका अकाउंट भी लग चुका है। जैसे कि यहाँ से आपको ये हटा देनी है बिल्कुल, आपको फिर से अपनी facebook पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आप प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे, सी डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप इस तरीके से मोनेटाइजेशन में जाएंगे। तो मोनेटाइजेशन में जैसे ही आप जाएंगे तो ये देख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से आपका मोनेटाइजेशन कंप्लीट हो गया है। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। फिलहाल मैं इस वीडियो में लेता हूँ विदा। यहाँ पे आपका जब तक पच्चीस डॉलर नहीं होगा तब तक यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है, ये ध्यान रखना है। ये देखो स्टार का यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। और यहाँ पे आपको आप जितने भी हैं सभी आपको यहाँ पे धीमे धीमे कर लेने हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मोनेटाइजेशन पे जाएंगे तो ये देख सकते हैं यहाँ पे इसकी अब कोई ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें यहाँ पे पहले से ही सेटअप हो चुकी हैं इस तरीके से। तो कैसी लगी वीडियो? ये देखो ये वाले भी ऑप्शन है, यहाँ पे टाइम लेता है। अगर इसको आप अनेबल करना चाहते हैं उसकी मैंने वीडियो बना दी है, वो देख लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक मिल जाएगी। कोई भी सवाल हो कमेंट में पूछ सकते हैं। जय हिंद।